बूर्णिंग स्टुडेंट में पूजा जोशी यह साइंस टीचर वीडियो अगें दिया न्यू वक्षीट ओके दिसीट कोविड-19 एप्रोपेट बिहेवियर चिल्डन वियर मास्क फॉलो फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटें और हैंड एंड हाइजीन चिल्डन वियर मास्क मेंस आपको जो मास्क है वो पॉपली अपने फेस पर यूज करना है फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटें आपको एटलिस सिक्स फिट का दूरी बनाए रखना है हैंड एंड हाइजीन आपको जो अपने हैंड हैंड हो फ्रिकुंटली 20 सेकंड तक शोप एंड वोटर से आपक जो फूड है वो किसी के साथ भी और ड्रिंग किसी के साथ शेयर नहीं करना है ओके आई होप यू अंडरस्टूड अगर आप कोविड-19 के इस एप्रोपिट बिहेवर को अपने डेली लाइफ में फॉलो करते हैं तो आपको विड-19 से काफी हद तक से रह सकते हैं ओके और तेस गाइडन धन फोरी गुड-19 दूट आपको गुड-19 इ जो उखिड वह की नोट पूट्बूग कें पंद सुद्ट के साथ निंट अटबूक बिल्कुल सरा इंड आ चाहिए एंड इस वकषट वी नंट बिसमिपिट अन चाहीए और आपके जो यह वाली वकषिट है पर समीट नहीं होगी ठेके ना प्लीज इग्नोर देट समीशन डेट की बन जो भी डेट दिया होगा उसको भूर करना है एंड वीडियो लेक्ट्ट्र आप टॉपिक एंड टूटोरियल पोर्टल आपका जो आपके टॉपिक से रिलेटेट टीचर ने जो वीडियो लेक्ट् आपको किस चीज का धियान रखना है और आपको किस चीज का धियान रखना है hold the hand of the elders person with you आपको उनका अपने जो आपके साथ बड़े हैं उनके साथ अगर आप road cross कर रहे हैं तो उनके हाथ को पकड़ कर आपको क्या करना है road को cross करना है ठीके ना we should cross the road only at zebra crossing हमेशा क्या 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 चाहिए and cross only when the signal so green और तभी क्या करना चाहिए road cross करनी चाहिए जबी भी क्या signal क्या हो green हो अगर yellow हो तो आपको wait करना होगा children ठेक है ना कभी भी red और yellow में आप signal में आप क्या नहीं करेंगे road cross नहीं करेंगे if there is no signal अगर वहाँ पर कभी कोई signal नहीं है तो आपने क्या करना है look to your left अपने left देखना है अपने right देखना है and left again ठीक है ना दुबारा से अपने left देखना है and cross the road if it is clear और आपने तब cross करनी है जब आपने देख लेना है कि cross की road clear है कोई नहीं है ठीक है ना next children traffic signal traffic signal में सबसे पहले जो red light होती है वो क्या कहती है red light से कहती है stop अभी रुको ठीक है ना and yellow light से क्या कहती है yellow light क्या कहती है wait अभी इंतिजार करो ठीक है ना और green light क्या बोलती है go ठीक है ना कि अब रास्ता क्या है या road क्या है clear है आप आप जा सकते हैं गो, green में आपने क्या करना है गो, जाना है ठीके न next children, in the swimming pool आप जब आप swimming pool में हो तो आपको किस चीश का धियान रखना है क्या क्या करना है ठीके न so children, once again Amna change into her swimming suit and jump into the water alone Amna ने क्या किया अपने dress वो change किया और swimming suit को पहना और कहां चली गई जंप कर दिया कहां water में alone अकेले ही ठेके न तो lifeguard विशल immediately and told her to come out वार lifeguard ने क्या किया विशल बजाया और अमना को क्या बोला पानी से बहार आने को बोला क्योंकि वो क्यों बोला क्योंकि वो अकेले ही बिना अपने बड़ेओं के साथ से अकेले ही कहां पानी में चली गई थी कहां ठेके न तो lifeguard ने क्या कहा इमिड़ेट विशल बजाई and told her to come out उनको अमना को बहार आने के लिए कहा तो lifeguard की duty क्या है क्या है he make sure everyone is safe at beach और pool lifeguard की duty होती है कि जो लोग बीच में होते हैं समुद्र के किनारे होते हैं swimming pool में होते हैं वो lifeguard की duty होती है उनको safe रखने की उनको बचाने की अगर कोई डूब रहा है या कोई खत्रे में है तो lifeguard उनकी क्या करते हैं मदद करते हैं और अमना ने क्या क्या अमना अकेले ही बिना अपने बढ़ों के साथ के बिना ही कहा पानी में चली गई ठीके ना swimming pool में तो एक दम किसने कहा lifeguard ने उनको बहार आने के लिए बोला told her to come out उनको पानी से बहार आने के लिए बोला हमना को तो children कभी भी ऐसा ना करें अपने बढ़ों के बिना कभी भी swimming pool में ना जाएं road cross ना करें ठीके ना ओके बी सेफ ठीके ना और सेफ रहे सुरक्षित रहे ठीके ना अबर 75 page number is complete हमारा जो 75 page number complete है next day I explain to you page number 76 and 77 both page I will explain to you next day now this is your worksheet and today is your true false worksheet and one word answer so first is children we should play with majestic क्या हमें majestic से खेलना चाहिए नहीं false we should play with majestic is it false and do not get on or off a moving bus क्या नहीं करना चाहिए क्या हमों चलती बस में उपर नीचे नहीं करना चाहिए ठीके ना करते हैं बच्चे कभी उपर चल रहे हैं कभी नीचे तो ऐसा नहीं करना चाहिए is it true ठीके ना do not go near gas stop आपको नहीं जाना चाहिए stop gas और ठीके ना so is it true we should play on open terrace आपको जो खुली चत है आपको मा खेलना चाहिए नहीं नहीं खेलना चाहिए children is it false next is safety means staying away from danger and harm safety का मतलब क्या है क्या है safety हमें क्या बचाती है danger and harm से बचाती है खत्रे से बचाती है आपको ठेके ना आपको चोट लगने से बचाती है ठेके ठीके न, अगर आप safety का दिहान नहीं रखेंगे, तो आप injured हो जाएंगे, आपको क्या होगा, चोट लगेगी, आपको खत्रा होगा, ठीके न, इसलिए आप अगर safety रखेंगे, तो आप danger से भी बच जाएंगे, और harm होने से भी बच जाएंगे, ठीके न, जो आपको खत्रा हो हमें सब फॉलो करना चाहिए, safety rules, ठीके न, safety का फॉलो करना चाहिए, we should never play with sharp object, कभी भी जो तेज, sharp का मतलब होता है, ठीके न, जो पैने, नुकीले होते हैं, उनसे object से हमें कभी नहीं खेलना चाहिए, like scissor, many things न, तो उनसे आपको नहीं खेलना चाहिए, the yellow light से, dash, क्या कहती है yellow light, yellow light कहती है wait, अभी इंतिजार करो, ठीके न, and do not disturb the person who is driving, कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं, when your father is driving car, तो बच्चे क्या करते हैं, disturb करते हैं, ठीके न, तो children जबी भी कभी को driving कर रहा हो, तो उनको क्या disturb नहीं करना चाहिए, ठीके न, so do not disturb the person who is driving, who is driving, जो कोई person है, जो क्या कर रहा है, driving कर रहा है, उनको disturb नहीं करना चाहिए, I hope you understood children, आपको समझ आया होगा, ठीके न, and आपने ये तो करना ही अपनी notebook में, and you also draw traffic signal, आपने इसको भी draw करना है, traffic signal का जो ये picture है, इसको आपने draw करना है, अपनी notebook में, ठीके न, ये आपका homework है also, ठीके न, आपने red light, green light, yellow light, and green light, इनको आपने draw करना है, ठीके न, ये आपने क्या करना है, draw करना है, अपनी notebook में, okay, I hope you understood children, if you have any confusion, related your subject, related your topic, so you ask me on our class, what's up group, okay, thank you children, have a nice day,